गुड मॉर्निंग एवरिवन वेलकम बैक तो माई यूट्यूब चैनल एच रखनो विलॉगर आप लोग कैसे उमीद अच्छे होंगे और आज हम लोग बनाएंगे एक वेल टेपर वेल तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं आप मैंने मटीरियल लग दिया है तो यह देखिए यहाँ पर मैंने एक ब्लाक स्केच पेन लिया है यह देखिए ब्लाक स्केच पेन लिया है यहाँ पर मैंने एक फेविकोल लिया है यह देखिए यहाँ पर मैंने आपके पास जू कलर का चार्ट पेपर हो आप यू कलर का ले सकते हैं आप में पास यह देखि की तरह बन चुका है और यह पर में एक सीजर लिया और घाए सेशार मैं डॉर सिसे सब देखके नहीं हो कि यह पर मैंने यह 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 इसलेड भोत फिर उरक वाला एक टोल को भी पेपर लिया है यह बहुत ही इसली इस्टेशणरी शौप पर एविलेबल होता है और यह देखिए तो मैंने इसके एक स्टेप पतली से काट लिया आप लोगों को भी ऐसी काटना है तो चलिए हमनों अब फिर आगे का स्टेप करते हैं लेट्स केट स्टार्टेड तो काईज जो हमनों का फर्स स्टेप है वह बेसिकली इस चार्ट पेपरी से है तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं आप यह मैंने ट्रैंगिल को कर लिया है ट्रैंगिल एक फोल्ड मैंने कर लिया है जैसे आपका यह स्क्वाइर है पूरा कटवा पीस ओफ इसक्वाइर पेपर अब हम लोग इसे ऐसे करके फोल्ड कर लेंगे अच्छे से आपको इससे प्रेस करना है तो यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से प्रेस कर लिया है आप यह जो आप याला कॉर्णर लेंगे यह देखिए आप मैंने इसे अच्छे से फोल्ड कर लिया है और यह जो उपर का रिमेनिंग पार्ट है हम लोग इसे ऐसे करके कुछ बंद कर देंगे तो गाइच ऐसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर यह इक्वाल लेंड से हैं आई देखिए नीचे से थोड़ा गाप होगा तो आप लोग परशान मत होईए यह ऐसी होगा और उपर से मैंने इसे क्लोस कर दिया है अब जहां पर यह जो बीच में एक लाइन है इसी त किसी भी साइट से जिस साइट से आप बना रहे हो उसी साइट से आप यहां से इसे कुछ यहां से यहां से इसे कुछ ऐसे करके फोल्ड कर लीजे देखिए मैंने इसे ऐसे करके फोल्ड कर लिया है अब हम लोग मैं आपको फिर से एक बार दिखा दे रही हूं पूरा मैं प इसे ऐसे करके फोल्ड कर लिया अब हम लोग इस स्ट्रिप को जो हम लोग ने काटा है अब हम लोग इसे फोल्ड करेंगे आप लोग को यहाँ पर एक सीजर से कट भी लगाना है तो गाइस जैसे के आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक कट लगा दिये अब हम लोग इसे ऐसे फोल्ड कर लेंगे ऐसे करके देखिए ऐसे करके हम लोग इसे पूरा फोल्ड कर लेंगे तो गाइस जय सकते हैं यहां पर मैंने इसे ग्लू लगाके यह इतना रिमेनिंग पार तो मैंने याँ पर ग्ल्या लगाके इसे इस्टिक कर दिया है हाँ ऊपर से मैंने यह देखे कट लगा है यह देखे और यह हम लोग अब अपनी वेल के अग्दम टॉप पे स्टिक करेंगे तो गाइस देखें आप मैंने अग्दम टॉप पे से चिपका दिया अब हम लोग यहाँ पर एक गुगली आईस लगाएंगे तो गाइस देखिए आप आप मैंने ही गुगली आइस यहाँ पर स्टिक कर दिये और यह देखिए किता प्रेटी लग रहा है और गाइस अगर आप लोग को में वीडियो पसंद आए है तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा ताइस आप आप लोगा आप लोगा है